करंटरफिर की सीरीज में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम सैप्टाबर मन्त के करंटरफिर को डिसकस करेंगे 15-16 क्वेशन जो टॉप नोचके हैं वो हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और यह वही क्वेशन होते हैं जो सक्ष्ण मकादमे को टेलीगराम गुरूफ है उसमें आपको जो निउस्पेपर हैं उनकी कटिंग के मादयम से डाल दिये जाते हैं तो अगर आपने अभी भी टेलिग्राम गुरूप जॉइन नहीं किया है तो आप उसे जॉइन कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर रागुलर बेसेस पर जो भी करन की चीजे होती है वो डाल दी जाती है तो आप लोग जो है उनको जिस दिन जो चीजे टेलिग्राम में डाली जात जो भी आपका जो नेक्स्ट वीडियो रहने वाला है तो आज की इस वीडियो की सुरुआत करते हैं पहले क्वेशन के साथ और इसमें कुछ क्वेशन्स हैं जो बहुत इंपॉर्टन जैसे है पहला ही क्वेशन देख लिजे यहां पे है केदार से प्रेवन पुरुसकार 2023 क किसको मिला है कौन सी संस्टा है ऐसे जिन को पुरुसकार मिला है तो यह इसमें याद रखेगा संकलपतरो को मिला और ढ questa इ Lorived inomaal 5000 इंदोजिवन ओकी यह जो बनाई गी थि यह बनाई थी यह आपके पास दी बिहारई लाल जी ने देखो यहांपर इनवार्मेंटल जरे Chat तो यहाँ पे आपके वास पहला और दूसरा इसका राइट अंसर हो जाता है सेकिन देखेगा राजभासा हिंदी के कारवन में अग्रणी भूमिका के लिए इसमें राजभासा कृती पुरुसकार में जो पहला इस्तान मिला हो किसे मिला है यह बहिए आपके TSDC को मिला है ठीक है तो यह क्या करते है जो भी इनका डॉकमेंटेशन होता है यानि जो भी इनका ऑफिचल जो वर्क होता है हिंदी में हो उसके लिए इनको यह पुरुसकार मिला है तो कभी कबार ऐसा ही क्वेशन पूछ लिया जा सकता है तो आप लोग इस चीज को याद रख सकते हैं हाली मुतरकन सरकार दारक के स्तित्य को बुग्याल स्रक्शन दिवस मनाने की यहाँ पर घूसना की है तो यहाँ पर आपके पास जो है दो सितंबर को यह बुग्याल स्रक्शन दिवस मनाने की घूसना की है बुग्याल दिवस ठीक है इस चीज को दियान रखेगा तो देखे कभी कबार के हैं ऐसे क्वेशन डिरेक्टली ऐसे पूछ लिए जाते हैं अगर आपको दियान है तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं और अगर आपको पता नहीं है तो भीया फिर ऐसे क्वेशन होने बहुत मुस्किली है चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेशन आपके पास है कि यहाँ उत्राखन के पांचवे राजे उलम्पिक खेलों में किस जनपत को सरवादी गोड मिले इस ते रेटर काफी क्वेशन होंगे तो हम उसको आगे डिसकस करते रहेंगे तो लगबग जितने भी हमारे 13 डिस्टिक हैं उनमें से 12 डिस्टिकों को कुछ न कुछ जरूर मिला है सुर्ण पतक के मामले में लेकिन उत्रकास्ती एक मातर ऐसा है जिसे यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला है तो इस टाइप के इन्हों नहीं launch क्या है उत्रकास्त पर्लकास्त और रह डिसके लिए इस जीजे इस पूर्टल को एक higher क्रवान मिला थे नहीं आ एक प्रवासी सम्मेलन है, मतलब question पूछ लिया जाएगा या उत्राखंट प्रवासी सम्मेलन कब मनाया जाएगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि इसकी जो तिति है वो है आपके पास साथ नॉमर की, ठीक है तो मैं आपको बहुत जादा इसमें detailing में नहीं जा रहे हैं देखो सबसे पहले बात है कि एक आता है हमारे पास साल 2024, साल 2024 में हमारे पास प्रियाटन दिवस की जो थीम है वो थी आपके पास प्रियाटन और सांथी, जो important है न मैं आपको वही चीज़े बता रहा हूँ, प्रियाटन और सांथी, ये तो सबसे पहली बात है कि ये थीम तीक तीसरी बात यहां पर आपको ध्यान रखना है कि 1980 से इसकी शुरुवात हुई थी अच्छा इसमें हम क्या करते हैं कि जो यह समय यह विश्व परियटन दीवस हुआ था दोजा चॉबिस में चार गाओं को सर्वस्रिष्ट परियटन ग्राम पुरुस्कार मिला और उसमें से आपको ध्यान रखना है जो हमारे पास यहां पर हर्सिल गाओं लिखा न एक जखोल गाओं है यह आपके पास उत्रकासी में एक तो इसको मिला है पुरुस्कार यहां पर ठीक है तो इसको किस पुषा जाएगा प्रेवडा तो किरसी आधारित प्रेटन के लिए सूपी गाउं को जो है ये पुरुसकार मिला है और सूपी गाउं आपका कहाँ पे ये आपके बागेश्वर में ठीक है अच्छा बहुत सारे लोगों कन्फिजन रहती है ये नैनी ताल वाला ये नैनी ताल वाला नहीं है ध्यान किरसी के लिए तो किरसी लहा जाता है ये 4 चीज़े आपको यहां से पूची जा सकते हYं हैं पर्टिकुलर कुषिन देखेगे क्रसी आधार प्रेटन के लिए आपको सूपी गाउं किलियर होगी बात चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेशन है खादेश रक्षा ये वो मानक प्राधिकरण ने उत्तरखंड के किस परिसर को इट राइट कैम्प गोसित किया है देखे इट राइट कैम्प का मतलब क्या होगा है एक ऐसा परिसर जहां पर आपके पास जो इन्वार्मेंट है बहुत अच्छा हो ठीक है मतलब सुद्ध आप इसको मान सकते हैं स्वास्ते के लिए उप्योगी हो आपको जहां पर बहतर भूजन मिले तो यहां पर दो जैसे आपके पास एक सुद्ध वाला कारागार हो गया ठीक है और एक सची वाले हो गया इन दोनों को इस समय इट राइट कैम्प गोसित किया गया है तो इसमें आपको बस यही चीज़े हैं जो ध्यान में रखनी है तैन क्वेशन देखें देरे दून में आयजित कीगी उत्रखन प्रीमें लीग दोजार चौबिस का खिताब जो है यह किस ने जीता था तो इस समय ध्यान रखेगा इस समय उत्रखन को यहां पर कौन सा इस्थान मिला यहां पर अठावरा इस्थान मिला है ठीक है पहला किसको मिला था पहला आपके पास यहां पर केरल को मिला था तो ये वाला जो question है ये भी important है तो इस चीज़ को भी थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते हैं बाकि ये फसाई ने ये है जारी किया था और इसमें थोड़ा सा उत्राखन से डिटरे कुछ चीज़े हैं जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखने हैं एक यहाँ पर हाली में एक वैग गिरी गंगा गौरब सम्मान मिला है गिरी गंगा गौरब तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप एक चीज़ ध्यान रखेगा ये थोड़ा सा important चीज़े बन सकती हैं कि भी ये गिरी गंगा गौरब सम्मान किसे मिलावा है तो आप इस चीज़ को ध्यान रखना गजंदर आप सभी लोग जानते हूं कि जो वर्तमान में हैं आपके पास हो रितू बारी जी है ठीक है तो ये आपके पास 10 अक्टूबर को जा है ये सिवानिवर्त हो चुकी है बागी इसके बाद नदेंदर जी इनसे पहले भी है ये आपके पास क्या था ये अंदर परदेश कोड के जो है बरिश्णियाइदीस रह चुके है आगे बढ़ेंगे 13 फटीन की तरह नहीं है आपके पास राजभासा गौरव पुरुसकार ये राजभासा गौरव पुरुसकार से किसे यहाँ पर सम्मानित किया गया है तो यहाँ पर ग्रीस चंदर जुसीजी को राजभासा गौ कुल ली जेगा जित्मुझे पता हु तो इन्होंने किया किये में। एक किताब लिखी है है तो यहां पर इसे में ऑनोंने हिंदी में यह बूक है। इन्हों कर आप में ट्रोफिय वगेरा भी इसमें मिलती है तो इसमें थोड़ा सा आपको यही चीज़े हैं जो आपको ध्यान में रखनी है चलिए आगे बढ़ते है अलमोडा निवासी कंचन पंत को किस फिल्म के लिए इमेजन इंडिया फैस्टिवल यहां पर इसमें यह किया गया था रुद्रपूर में ठीक है उद्धाटन यहां पर रुद्रपूर में किया गया था ठीक है यहां पर एक मनोज सरकार स्थेडियम है वहां पर इन खेलों का उद्धाटन किया गया बाकी देखो हर चेक हिलों की बाकिती हरी अजए पर्टिकुल आजम पूश्च qualifications की अ किया गया तो इसका question आएगा, सूचना प्रादेगी विकास agency या भारतिय प्रबंधन संस्तान, ठीक है, तो मैं यहाँ पर सारी चीज़े नहीं पढ़ रहा हूँ, यह चीज़े थोड़ा सा खुदी आपको पता होने चीज़े, तो सूचना प्रादेगी विकास agency, अब इसमें कभी कबा उड़ाना और एक technically और कोई पड़ा लिखा इंसान उड़ाए तो थोड़ा सा difference हो जागा, तो technically जो उसमें अच्छे हों, ससक्त हों मतलब, तो उन लोगों के ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर organization यहाँ पर ट्रेनिंग करवाएगा, पहली बात यहाँ इसके लावाँ जैसे जो उन पाइलेटों को यहाँ पर तयार करने के लिए इस टाइप की स्कीम को यहाँ पर चलाए गया है, चलिया आगे बढ़ते हैं, राज्य सरकवारदार किस दिन को गड़ भूज दिवस मनाने का आववान के है, देखे आपने, मतलब पहले भी पता होगा, काफी बार आय जुत में सन 2000 से यह अभियान शुरू किया किया, गड़ भूज अभियान, तो आप देखी रहे हैं, गड़ भूज हमारे जो भी पहाड़ों के जो इंपोर्टन रखाद्या, जो सामागरिया हैं, जिसमें कोदा जहोरा इस टाइप की जो चीज़ें आ जाती है, तो उनको थ